इस समाज को नशामुक समाज बनाने इंडिया में बहुत सारी फैक्ट्रियों को जलाना है वैसे तुम्हें बहुत अच्छा है इंसाथ तुम्हासी मजाग करते लेकिन कोई गुस्सा दिल है तो गन से सीधा उसके पूरजे उड़ा देता पूरे देश में बॉलिवुड और साउथ की कई मूवीज ने धहमाल मचाया था इन सभी मूवीज ने बॉक्स ऑफिस पर जमकर कमाई की थी इन सभी मूवी में से एक सुपरस्टार थलापती विजे की लियो भी रही थी आपको बता दें ये मूवी साल 2023 में 19 अक्टूबर को रिलीज की गई थी और इसने अपने पहले दिन ही इंडियन सिनेमा के कई रिकॉर्ड तोर डाले थे और साथ ही ये मूवी सुपर डुपर हिट मूवी में शुमार हो गई थी तो वहीं लोगों को लियो मूवी काफी ज्यादा पसंद भी आई अब सुनने को मिला है कि फिल् इसने उनकी अपकमिंग फिल्म को लेकर काफी सवाल किये थे तो इसी दौरान लोकेश कनगराज ने बताया कि वो अपनी नेक्स्ट मूवी रजनीकांथ सर के साथ करने वाले हैं और इसके बाद ही वो लियो दो पर काम करेंगे आपको बताना चाहूंगी LCU लोकी सिनेमेटिक यूनिवर्स है जिसमें कमल हासन की विक्रम कार्थी की फिल्म कैथी और थलापती विजे की मूवी लियो शामिल है और अब रजनीकांथ सर की थलाईवा 171 भी लोकेश कनगरा सिनेमेटिक यूनिवर्स का हिस्सा बनने वाली है बात करें मूवी के पहले पार्ट के बजट की तो इस मूवी का बजट 300 करोर था और इसमें थलापती विजे मेन लीड रोल में देखने को मिले थे और इनके साथ त्रिशा कृष्णन और बॉलिवुड एक्टर संजे दत देखने को मिली थी लेकिन अस मुवी का नेक्स्ट पार्ट थोड़ा अलग और हटकर होने वाला है सुनने को मिल रहा है कि तलापती के साथ मूवी में कमल हासंसर देखने को मिल सकते है खबरों की माने तो लिए पार्ट 2 की स्टोरी काफी अलग और बजट भी काफी चोटे से सीन नहीं फैंस को अपना दीवाना बना लिया था अब देखना ये होगा कि लियो दो हमें कब देखने को मिलती है तो आप जब थलापती विजय की मोस्ट अवेटेदर मुवी लियो पार्ट दो के लिए कितने ज्यादा एक्साइटेड हैं कमेंट करके जरूर बाकी और भी ऐसी ही अपडेट्स पाने के लिए हमारे तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें